नेशनल हाईवे यानी राष्ट्रीय राजमार्गों पर रोड टैक्स को लेने के लिए मौजूद नाकों पर अक्सर जाम होता है। ये समस्या आपने, हमने कभी ना कभी झेली जरूर है, लेकिन लोगों की इस समस्या को समझते हुए केंद्रीय परिवहन मंत्री Nitin Gadkari ने ऐतिहासिक कदम उठाने का फैसला किया है। मंत्रालय ने जीपीएस वाली तकनीक विकसित की है, जिससे नाके खत्म हो जाएंगे और लोगों को हाईवे के जाम से निजात मिल सकेगी। सरकार ने देश भर में वाहनों के बेरोक टोक आने जाने के लिए और toll टैक्स कलेक्शन के लिए जीपीएस यानी ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम लागू किए जाने की योजना को अंतिम रूप दे दिया है। उन्होंने ये भी कहा कि अगले दो सालों में देश के सभी एनएच यानी राजमार्गों को टोल बूथ मुक्त करा दिया जाएगा। दरअसल जीपीएस से toll लेने की विशेषज्ञता रूस के पास है। इस व्यवस्था में दूरी के हिसाब से toll की राशि कट जाती है। बता दें कि यूरोप से लेकर दूसरे देशों में toll ऐसे ही कटता है। गडकरी ने दो साल में यह व्यवस्था लागू किए जाने की बात कही। केंद्रीय मंत्री ने अगले पांच साल में toll कलेक्शन एक दशमलव तीन चार लाख करोड़ रुपए के स्तर पर पहुंच जाने का भी भरोसा जताया। एसोचैम के स्थापना सप्ताह कार्यक्रम में केंद्रीय मंत्री ने अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए राष्ट्रीय बुनियादी पाइपलाइन पर अपनी बात रखते हुए कहा कि toll के लिए वसूला जाने वाला शुल्क वाहनों के परिचालन के आधार पर सीधा बैंक खातों से ऑनलाइन लिया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि अब सभी वाणिज्यिक वाहनों में पहले से ही वाहन ट्रैकिंग प्रणाली लगकर आ रही है। वहीं पुराने वाहनों में भी जीपीएस सिस्टम लगाए जाने के लिए सरकार जल्द ही कोई योजना लेकर आएगी। यही नहीं, केंद्रीय मंत्री ने उम्मीद जताई है कि अगले साल मार्च 2021 तक toll संग्रहण चौंतीस हजार करोड़ रुपए तक पहुंच सकता है। उन्होंने ये भी कहा कि toll कलेक्शन के लिए जीपीएस तकनीक के इस्तेमाल से देश का राजस्व भी बढ़ेगा। बता दें कि नेशनल हाईवे पर जाम न लगे, इसके लिए वाहनों के स्वतंत्र रूप से आने जाने के लिए जरूरी पहल करते हुए केंद्र सरकार ने देश के सभी toll plaza पर फास्टैग को अनिवार्य किया था। फास्टैग की अनिवार्यता के बाद एक तरफ जहां ईंधन की खपत में कमी आई, तो वहीं दूसरी ओर वायु प्रदूषण कम करने में भी इसकी भूमिका रही। पिछले कुछ महीनों के दौरान फास्टैग का उपयोग काफी तेजी के साथ बढ़ा है। नवंबर में जारी किए गए एनएचएआई के एक बयान के मुताबिक अब तक के कुल toll कलेक्शन में फास्टैग का लगभग तीन चौथाई का योगदान है। आने वाले सालों में स्थिति और सुधरने की उम्मीद है।